हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं top 5 CTI colleges के बारे में। जैसे कि आपको पता है, अगर CTI का एप्लीकेशन फॉर्म आपने भरा हुआ है, उसकी एग्जाम डेट अभी मतलब पोस्टपोन हो गई है, जो 19-20 जुलाई को होने वाला था, अभी हमें फिर से उसकी कोई अपडेट नहीं मिला है। तो आपके मन में हमेशा ये सवाल रहता है कि भैया बेस्ट CTI या best NSTI कौन सा है जहां पे हम सिलेक्शन लेके मैक्सिमम से मैक्सिमम चीज़ें सीख सकते हैं, सब कुछ फैसिलिटी हमको वहाँ पे मिलेगी और हमारा अच्छे से पढ़ाई हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, CTI से जुड़ी हर अपडेट, क्लासेस, FITTER की क्लास हो, MATH की क्लास हो, रीजनिंग की क्लास हो, मॉडल पेपर हो, NON technical या टेक्निकल, आपको सभी चीज़ें मिल जाती हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए, जो ये टॉप 5 सिलेक्शन का आधार है, ऐसे तो है नहीं कि मैंने आपको बोल दिया और आपने मान लिया, इसका कुछ ना कुछ आधार रखना पड़ेगा हमको कि किस आधार पर हम इस INSTITUTE को बेस्ट मान रहे हैं या इस INSTITUTE को बेस्ट नहीं मान रहे हैं। तो तीन आधार मैंने रखे हैं। तो पहला आधार है जो सबसे अच्छा, वो क्या है, प्रैक्टिकल। ठीक है, कि अगर किसी भी NSTI में आपको पता है, जो अगर आपका cti college में एडमिशन हो जाता है तो वहाँ का जो सिलेबस होता है 70% क्या होता है, प्रैक्टिकल, और 30% का होता है थ्योरी। तो अगर आपने एडमिशन ले लिया लेकिन वहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं है अच्छी, यानी कि मशीनें काम नहीं कर रही हैं सही से और आपको प्रैक्टिकल नहीं कराया जाता है, तो उस INSTITUTE में आपको जो एडमिशन लेने का कोई मतलब नहीं निकलेगा। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है, कैंपस सिलेक्शन। ठीक है, कैंपस सिलेक्शन। ठीक है, तो कुछ जो NSTI हैं उसमें क्या होता है, कैंपस सिलेक्शन भी होता है, यानी कि प्राइवेट कंपनियां वहां पे आती हैं और स्टूडेंट को रिक्रूट करती हैं। अब देखिए, प्राइवेट कंपनियों को फ़ायदा ये होता है कि वहां पे आपने यहाँ पे प्रैक्टिकल अच्छे से किया है तो वहां पे उनको अलग से आपको उस चीज़ की ट्रेनिंग नहीं देनी पड़ती है। ट्रेनिंग देनी पड़ती है यानी कि एक महीने आपको काम सिखाया थोड़ा बहुत, उसके बाद आप जो है काम में लग जाते हैं। तो इसलिए प्राइवेट कंपनियाँ भी कैंपस में आती हैं। कहाँ आई थी पिछली बार मैं ये भी बताऊँगा, और कौन सी कंपनी आई थी ये भी बताऊँगा, वो जब मैं NSTI बताऊंगा टॉप 5 तब उसमें बताऊंगा। और तीसरा जो आधार क्या होता है वो होता है फैसिलिटीज़, यानी कि भैया जिस भी NSTI में हम एडमिशन ले रहे हैं वहाँ पे हॉस्टल है कि नहीं। अगर हॉस्टल नहीं है तो हमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा बाहर रूम लेकर आने में। मेस की सुविधा है कि नहीं, कैंटीन है कि नहीं, लाइब्रेरी है कि नहीं, रिक्रिएशन हॉल है कि नहीं, जिम है कि नहीं, तो सभी चीज़ें तीसरे नंबर पर मैंने क्या रखा है, फैसिलिटी को रखा है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको क्या करना है, best NSTI का चयन करना है। तो आइए मैं पांचवें नंबर पे लिखता हूं, जो हमारा NSTI है वो कौन सा है, वो है NSTI Hyderabad.
ठीक है, nsti हैदराबाद है हमारा कि कौन से नंबर पे, मैंने इसको पाँचवें नंबर पर रखा है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको और कोई कॉलेज नहीं मिलता तो आप जो है nsti हैदराबाद चूज़ कर सकते हैं। बात बात करें हॉस्टल्स की हॉस्टल की संख्या की, तो यहाँ पे हॉस्टल में जो संख्या है, रूम की संख्या है वो कितनी है, 200, यानी कि 200 लोगों के लिए रूम की व्यवस्था यहाँ पे है। तो देखिए मैंने फैसिलिटी भी आपको बता दिया। साथ ही अगर आप आपको nsti हॉस्टल्स की जानकारी चाहिए तो सभी nsti में इस बार सीटों की संख्या कम कर दी गई है। सीटों की संख्या कितनी है उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, चौथे नंबर पर जो हमारा INSTITUTE है nsti का बेस्ट INSTITUTE, वो है कोलकाता, nsti कोलकाता, जिसे हम लोग nsti हावड़ा के नाम से भी जानते हैं। ये भी बहुत ही पुराना INSTITUTE है और यहाँ पे भी आपको काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटी मिल जाती हैं। और हॉस्टल की सीटों की संख्या की बात करें तो यहाँ पे 290 सीटें हैं। पिछली बार यहाँ पे सभी जगह क्या थी, पाँच पाँच सौ सीटें थे, लेकिन इस बार कोरोना महामारी के कारण क्या किया गया, हॉस्टल में सीटों की संख्या को कम कर दिया गया है। तो आपको हॉस्टल लेने के लिए और भी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, बात करें तीसरे नंबर पर जो मैंने INSTITUTE को रखा है वो है हमारा कानपुर। ठीक है, nsti कानपुर, इससे सभी परिचित होंगे। यहाँ पर हॉस्टल की सीटों की संख्या कितनी है, 250। ठीक है, दूसरे नंबर के INSTITUTE की बात करें तो दूसरे नंबर पर मैंने रखा है मुंबई को। ठीक है, मुंबई। और nsti कानपुर पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना दिया है सभी चीज़ों का, कौन सा ट्रेड है कौन सा नहीं है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। मुंबई में सीटों की संख्या की बात करें तो मुंबई में हॉस्टल में सीटों की संख्या कितनी है, 200। ठीक है, तो यहाँ पे ये हमारे क्या हैं, 5 4 3 2 1। और नंबर 1 की बात मैं कर लेता हूँ, मैं उसमें रखता हूँ किसको, nsti चेन्नई को। ठीक है, nsti चेन्नई, क्योंकि आप तरह से इसको जो CTI का एक तरह से क्या मान सकते हैं, गढ़ मान सकते हैं। निमी का हेडक्वार्टर भी कहाँ है, निमी का हेडक्वार्टर भी चेन्नई में है। तो यहाँ पे सभी चीज़ें क्या रहती हैं, चाक चौबंद रहती हैं। और nsti चेन्नई से CTI कर रहे एक स्टूडेंट का इंटरव्यू भी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है, उसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि nsti चेन्नई में सभी चीज़ों की जो व्यवस्था है वो कितनी अच्छी है। और यहाँ पे पिछली बार कैंपस हुआ था, कंपनी कौन थी, कंपनी थी जियो। जियो यहाँ पे पिछली बार कैंपस सिलेक्शन के लिए आई थी। कब आई थी, 30 सितंबर 2019 को। ठीक है, तो यहाँ पे कंपनियाँ भी CTI, यहाँ पे यहाँ का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि यहाँ पे बहुत सारी कंपनियाँ आती हैं, यानी कि बहुत सारी नहीं लेकिन और nsti से बेहतर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंपनियाँ आती हैं कैंपस सिलेक्शन के लिए। तो आप देख लीजिए इस INSTITUTE में आपके आसपास कौन सा INSTITUTE है, आप उसका चयन कर सकते हैं।
क्योंकि कोरोना के कारण घर से कोई भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना चाहता है। तो आप इसमें से देख लीजिए, जो भी इंस्टीट्यूट आपके घर के आसपास हो आप उसका चयन कर सकते हैं। साथ ही CTI से जुड़ी हर अपडेट के लिए चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।